हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पर। दोस्तों यहाँ पर सब बहुत से लोगों को यहाँ पर दिक्कतें आ रही है ऑनलाइन फॉर्म भरने पर शिक्षक भर्ती का कि यहाँ पर उसके मार्कशीट में ओनली फर्स्ट नेम है, middle name और last name नहीं है, तो वो लोग क्या डालेंगे। तो इसी के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं यहाँ पास क्या डालना है आपको, तब आपका फॉर्म का प्रोसेस आगे बढ़ेगा इसके बारे में। तो दोस्तों इसके लिए तो सबसे पहले यहाँ पास आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पास यही दिक्कत आता है कि हमारा ओनली मार्कशीट में फर्स्ट नेम बस है, तो हम लास्ट middle name और last name में क्या डालें। तो दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले तो अपना फर्स्ट नेम डाल देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास middle name को तो आपको ब्लैंक छोड़ देना है, क्योंकि दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार से स्टार मार्क नहीं है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर last name आ जाता है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर क्या डालना है। उसके बाद यहाँ पास आपको अपना last name इंटर कर देना है, लेकिन यहाँ पर हमारा last name भी नहीं है, इसीलिए दोस्तों हम यहाँ पर गेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं तो हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर प्रॉब्लम्स होता है कि प्लीज़ इंटर last name. तो यहाँ पास अब जब तक last name को इंटर नहीं करेंगे तब तक यहाँ प्रोसेस आपका आगे बढ़ने वाला नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पास आप देखेंगे कि last name में यहाँ पर स्टार मार्क है और फर्स्ट नेम में भी यहाँ पास स्टार मार्क है, तो ये दोनों आपको डालना जरूरी है, तभी ये आगे बढ़ेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपल से यहाँ पर last name पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके कीबोर्ड में जो स्पेस वाला बटन रहता है उसी में आपको एक क्लिक कर देना है। तो यहाँ पास आप इसमें एक स्पेस डाल देते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको सिंपल से अब क्या करना है, यहाँ पास गेट ओटीपी के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका प्रोसेस यहाँ पास आगे बढ़ जाता है। तो देख पाएंगे यहाँ पास हमारा प्रोसेस आगे बढ़ गया। इसके बाद दोस्तों जो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आया है वो ओटीपी आपको चार डिजिट का यहाँ पास इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करके आपको आगे का प्रोसेस पूर्ण कर लेना है। आगे का प्रोसेस आपको कैसे करना है इस पर दोस्तों हमने डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं और शिक्षक भर्ती का पूरा ऑनलाइन फॉर्म बिना गलती किए आप आराम से भर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये वीडियो भी आगे शेयर कर दीजिएगा ताकि जिन लोगों को भी ये प्रॉब्लम आ रहा है उसको भी ये सोल्यूशन के बारे में पता चल सके। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। चलिए फिर से मिलेंगे आपके साथ इसी प्रकार से एक नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।